तो भाई वो सारे बच्चे जो 11th से 12th में मूव करने वाले हैं ना, एंड प्रोबेबली अपना JEE और NEET का एग्जाम 2024 में देने वाले हैं, उनमें से कई बच्चों की 11th या तो पूरी बर्बाद हो गई है, है ना, कि 11th की फिजिक्स नहीं आती, या फिर उसके कुछ टॉपिक्स किसी कारणवश छूट गए हैं, खुद ही मक्कारी मार दी थी या फिर कुछ बीमार वगैरह पड़ गए थे, जो भी रीजन रहे हो छूट गए और अब ट्वेल्थ में एंटर करने वाले हैं ना। तो अब भाई पता है कि ट्वेल्थ की फिजिक्स के कई है ना, ट्वेल्थ की फिजिक्स के कई ऐसे चैप्टर हैं जो इलेवेंथ की फिजिक्स पे डिपेंड करते हैं। तो कौन कौन सा चैप्टर किस किस पे डिपेंड करता है, अगर हमें ये पहले से ही पता हो तो उस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हम तैयारी कर सकते हैं ना, ठीक है। और इनकेस कोई बच्चा जो ट्वेल्थ में भी पढ़ रहा है, अगर तुम्हारे बीच में कुछ छूट गया है तो क्या तुम आगे के टॉपिक्स पढ़ पाओगे, इनमें से कौन कौन से चैप्टर्स कंप्लीटली इंडिपेंडेंट है, है ना। तो उन सारी चीजों के बारे में मैं बात करने वाला हूं और कंप्लीटली तुम्हें Class 12th की फिजिक्स का ओवरव्यू देने वाला हूं। इससे पहले मैंने class 11th की फिजिक्स का कंप्लीट ओवरव्यू दे दिया है ऑलरेडी, है ना। तो अगर कोई बच्चा उसे देखना चाहता है तो देख सकता है, उसे वीडियो की लिंक में डाल दूंगा, है ना। बाकी अभी मैं Class 12th की फिजिक्स के बारे में बात करने वाला हूं ना। तो देखो भाई, Class 12th की फिजिक्स स्टार्ट करने से पहले this is very highly recommended कि आप यार class 11th की फिजिक्स ना ये टॉपिक तो कर ही लो, basic maths, vector, n element, work power energy, extremely important, क्योंकि ये एक ऐसे टॉपिक्स है भाई, बेसिक मैथ्स वेक्टर के बिना तो तुम फिजिक्स स्टार्ट कर ही नहीं सकते, कुछ भी पढ़ो, है ना। और ये दोनों बहुत बड़ी पावर होती है, क्योंकि पूरी फिजिक्स में यार फोर्स और एनर्जी हर जगह रहता है, कोई भी चैप्टर उठा लो, we are talking either in terms of force और energy and sometimes in terms of momentum. तो यार ये बहुत स्ट्रॉन्ग कर लो, है ना। इंडीड जो बच्चे अभी देख रहे हैं ना, अभी अभी भाई अपना फरवरी चल रहा है ना, 28 फरवरी आज है ना, मार्च है, तो लगभग अभी ट्वेल्थ का सिलेबस स्टार्ट होने में भाई पूरा तुम्हारे पास एक महीना है, तो तुम्हारे पास अभी वक्त है, तुम इन चैप्टर्स को बहुत अच्छे से तैयार कर सकते हो। अगर इन केस तैयार नहीं है, अगर ये तैयार कर लोगे बहुत बड़ा एडवांटेज मिल जाएगा, बाकी नहीं भी आते तो भी चल जाएगा, ठीक है। हाँ, अगली चीज मैं बता देता हूं, जो बच्चे अभी हैं, मैं सिक्सटीन्थ मार्च से है ना unacademy पे JEE और NEET दोनों के लिए अलग अलग बैचेस लॉन्च कर रहा हूं, जिसमें मैं सबसे पहले तुम्हें class 11 की फिजिक्स का पूरा रिवीजन करवाऊंगा और साथ में उसके बाद फिर मैं ट्वेल्थ की फिजिक्स का सिलेबस अपन करेंगे ना, और अराउंड सितंबर अगस्त सितंबर मंथ तक अपन पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद जो बच्चे class 11 की फिजिक्स पूरी करना चाहते हैं उनको class 11 की फिजिक्स फिर से पूरी करा दी जाएगी ना, मतलब तुम्हारे पास एग्जाम से पहले अच्छे खासा समय होगा रिवीजन के लिए ना। Same thing we did this year, right. तो जो भी बच्चे unacademy पे आके पढ़ना चाहते हैं उनको फिजिक्स मुझसे पढ़ना है, और मेरे साथ जो kota के बेस्ट टीचर्स हैं ना NEET और JEE दोनों के लिए ना, उनके साथ तुम पढ़ना चाहते हो तो unacademy प्लस या आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। मेरा रेफरल कोड है फिजिक्स लाइफ, इससे तुम्हें मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, है ना, और साथ में तुम मेरे पर्सनल गाइडेंस में भी आ जाओगे। तो मेरा बैच मैं सिक्सटीन मार्च से स्टार्ट करने वाला हूँ। जिन भी बच्चों को इसके बारे में जानना है, है ना, या फिर पता करना है कौन कौन से टीचर्स आएंगे, क्या रहेगा, है ना, मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो। This is my WhatsApp number seven zero four triple two double three, है ना, सिक्स नाइन, इस पर मुझे मैसेज कर देना, ठीक है। इसके अलावा unacademy पे बहुत सारे ऑफर्स वगैरह चलते रहते हैं, तो जो भी उस वक्त चल रहा होगा मैं तुम्हें बता दूंगा, है ना, क्या तुम्हारे लिए बेस्ट रहेगा। इसके अलावा तुम मुझे unacademy में फॉलो भी कर सकते हो, है ना। मेरी बहुत सारी फ्री लाइव क्लासेस होती है unacademy पे ना, तो उसमें तुम आके मुझसे डायरेक्टली इंटरेक्ट कर सकते हो। तुम्हारी कोई भी क्वेरी है वो कंप्लीटली फ्री होती है सबके लिए ना, तुम ऑडियो कॉल पे मुझसे बात कर सकते हो और तुम पता कर सकते हो तुम्हारी कोई भी क्वेरी है उसको क्लैरिफाई कर सकते हो ना, फिजिक्स से रिलेटेड या फिर प्रिपरेशन से रिलेटेड, ठीक है। तो देखो सबसे पहले तो ये कर लेना, जिन बच्चों के ये तैयार हो चुके हैं या फिर ऑलरेडी आते हैं, भाई सेकंड प्रायोरिटी तुम्हारी ये होनी चाहिए, क्योंकि अभी तुम्हारे पास वक्त है। काइनेमेटिक्स, फ्रिक्शन, सर्कुलर मोशन, है ना, सेंटर मास एंड मोमेंटम, है ना, ये मतलब मैकेनिक्स है ना। रोटेशन नहीं भी कर पा रहे तो चलो कोई बात नहीं ना, अगर तुम इतना कर लोगे ना फिर तो भाई तुम्हें नहीं आनी कहीं दिक्कत। ये कर लिया जिसने, फिर तो भाई ट्वेल्थ की फिजिक्स में खुले घुस जाओ, कोई दिक्कत नहीं आने वाली तुम्हें ना, है ना। पर फर्स्ट प्रायोरिटी ये रहेगी, सेकंड प्रायोरिटी ये रहेगी ना। अब मैं ट्वेल्थ की फिजिक्स के बारे में बात करूंगा, किस चैप्टर में क्या क्या रिक्वायर्ड होता है ना, ठीक है। तो देखो इसमें ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स और मॉडर्न फिजिक्स तो तुम्हारे कंप्लीटली इंडिपेंडेंट है, इसको तुम कभी भी कर सकते हो, बता देता हूं, है ना। देखो ये तुम्हारा ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स रहा है ना, दिस इज कंप्लीटली इंडिपेंडेंट, ये तुम्हारा कंप्लीटली इंडिपेंडेंट है। मैं इसके आगे आई लिख देता हूँ ना, इसमें कुछ भी नहीं चाहिए, है ना। ये मान के चलना बेसिक मैथ्स वेक्टर तो आता है ना, इंटीग्रेशन, डिफरेंशिएशन, ट्रिग्नोमेट्री वगैरह बेसिक तो आता ही, बेसिक मैथ्स वेक्टर तो मैं मान के ही चल रहा हूँ सबको आता है, ये तो हर जगह रिक्वायर्ड है, ये दो तो है ना, ये तो सबको ही आता है, ये मान के चलेंगे अपन, है ना, क्योंकि इनके कॉन्सेप्ट कहीं भी आ जाते हैं, यूज हो जाते हैं। तो ये कंप्लीटली इंडिपेंडेंट है, ऐसे तुम कर सकते हो। उसके साथ देखो ये मॉडर्न फिजिक्स है तुम्हारी, है ना, ड्यूअल, ये पूरी की पूरी तुम्हारी इतनी मॉडर्न फिजिक्स कहलाती है ना, मॉडर्न, ये भी तुम्हारी कंप्लीटली इंडिपेंडेंट है मॉडर्न फिजिक्स, है ना। तो <clears throat> ये भी तुम्हारी इंडिपेंडेंट है। हाउएवर इट इज रिकमेंडेड, कई बार कुछ कुछ अपने, है ना, फोर्स या एनर्जी के कॉन्सेप्ट यहाँ पर भी यूज हो जाते हैं। तो अगर तुमको न्यूटन लॉज ऑफ मोशन और वर्क पावर एंड एनर्जी आता है तो ये तुम्हारे लिए बहुत बड़ा एडवांटेज हो जाएगा ना। नहीं आता तो भी तुम कर सकते हो, दिस इज मोस्टली इंडिपेंडेंट, और इसके बहुत सारे पार्ट फिजिकल केमिस्ट्री के साथ कॉमन भी है, है ना, तो तुम्हारी डबल तैयारी हो जाती है। इसके बारे में मैं ये बता देता हूँ, ये एक ऐसा टॉपिक है जो बहुत आसान है और इसमें से भर भर के क्वेश्चन आते हैं, NEET में भी, JEE मेन में भी, तो ये फ्री के नंबर होते हैं, है ना। तो इसको तो बहुत अच्छे से तैयार सभी को कर लेना है, कम समय में हम ज्यादा नंबर का तैयार कर लेते हैं और इंडिपेंडेंट भी है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना। इतना पोर्शन तुम्हारा हो गया, चलो अच्छी बात है। आगे बात करते हैं। अब देखो <coughs> पहले मैं इलेक्ट्रोस्टैटिक के बारे में बता देता हूँ ना। जो पहला चैप्टर होता है इसको अपन इलेक्ट्रोस्टैटिक बोलते हैं, इतना पार्ट को अपन कंबाइन करके इलेक्ट्रोस्टैटिक बोलते हैं, और कैपेसिटर, है ना, इलेक्ट्रोस्टैटिक कहलाता है ये पार्ट, है ना, है ना। इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड, पोटेंशियल एनर्जी, है ना, कूलम फोर्स, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, <coughs> इन सारी चीजों के बारे में अपन बात करते हैं। तो देखो इसमें क्या होता है, इस पूरे पार्ट में तुम्हारी मैकेनिक्स अच्छी खासी यूज हो जाती है। देखो अगर तुम्हें सिर्फ यही अकेला करना है तो, तो देखो हो जाएगा तैयार, है ना, पर तुम्हें चाहते हो कि, है ना, मतलब तुम्हें सिर्फ फॉर्मूला बेस्ड नहीं पढ़ना, तुम चाहते हो कि तुम इस लेवल पे पढ़ पाओ कि तुम कॉम्पिटेटिव एग्जाम के क्वेश्चंस कर पाओ, है ना। तो इसके जो इस, इसके जो क्वेश्चन होते हैं ना वो मैकेनिक्स के साथ मिक्स होकर बनते हैं क्लास 11 की फिजिक्स के साथ, जैसे न्यूटन लॉज ऑफ मोशन के साथ मिक्स हो जाते हैं, वर्क पावर एनर्जी के साथ, फ्रिक्शन के साथ, सर्कुलर मोशन के साथ, सेंटर ऑफ मास के साथ, भाई किसी भी टॉपिक के साथ मिक्स करके बना दिए जाते हैं, एसएचएम के साथ मिक्स हो जाते हैं। तो इसके लिए भाई मैं प्री, इसको मैं पढ़ने से पहले सभी को ये सलाह देता हूँ कि भाई आप मैकेनिक्स कर लो, एटलीस्ट कितना कर लो इतना मैं बता देता हूँ, है ना, ये तो कर ही लो आप, है ना, इसके बिना तो चालू ही मत करो। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स तो भाई बहुत हाईली रिकमेंडेड है, और अगर आप साथ में सेंटर ऑफ मास मोमेंटम भी कर लोगे तो बहुत अच्छा रहेगा ना। तो इसके लिए रिकमेंडेड रहती है <coughs> मैकेनिक्स इज रिकमेंडेड, है ना, जितनी ज्यादा कर लोगे उतना ज्यादा फायदा रहेगा, क्योंकि मिक्स टॉपिक पे क्वेश्चन बनते हैं। अगली चीज, ये तो आना ही आना चाहिए एनएलएम और वर्क पावर एनर्जी, ये तो आना ही आना चाहिए। क्यों? क्योंकि इसके बिना तो तुम समझ भी नहीं पाओगे जो पढ़ रहे होगे। क्यों? क्योंकि हम वहां पर पूरा की पूरी बातें फोर्स के टर्म में करने वाले हैं, एनर्जी के टर्म में करने वाले हैं, पोटेंशियल एनर्जी वगैरह, काइनेटिक एनर्जी, तो बहुत सारी बातें होंगी, तो वो समझ में भी नहीं आएंगे तुम्हें कॉन्सेप्ट, है ना। सिर्फ तुम फॉर्मूला रट रहे होगे अगर इसके बिना करोगे तो, ये ध्यान रखना ना। इसलिए मैं जब भी ट्वेल्थ की फिजिक्स स्टार्ट करता हूँ, स्टार्टिंग में यहाँ से करता हूँ ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स, है ना। पहले इलेवंथ की फिजिक्स का पूरा रिवीजन कराता हूँ ताकि सबको एक आइडिया रहे जो हम सिक्सटीन मार्च से करेंगे। उसके बाद पहले ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स खत्म कराता हूँ। इंडिपेंडेंट टॉपिक है, सबको आ जाता है, इतने में तुम्हें वक्त मिल जाता है इन टॉपिक्स की रिकॉर्डिंग वगैरह देख के, या फिर उसको स्ट्रॉन्ग करने का, ना, या फिर मैं पैरेलल क्लासेस लगवा देता हूँ ताकि तुम ये भी कर सको ना, ताकि तुम्हें वक्त मिल जाएगा। ताकि मैं चाहता हूं कि जब तक तुम इलेक्ट्रोस्टैटिक पहुंचो हर एक को वो आना चाहिए, इतना पोर्शन तो हर एक को आना चाहिए, फिर बहुत स्मूथली होती है ना, फिर तुम्हारे क्वेश्चन भी सॉल्व होते हैं, इस तरह से पढ़ाई होती है कि सिर्फ कहने के लिए नहीं हो रहे होते, है ना। उसके बाद देखो करंट इलेक्ट्रिसिटी भी तुम्हारा मोस्टली इंडिपेंडेंट है, है ना। इसमें हल्का फुल्का इलेक्ट्रोस्टैटिक का कॉन्सेप्ट यूज होता है थोड़ा बहुत, पहले इंडीड जो पहली क्लास होती है, है ना, जहां पे हम करंट डेंसिटी वेक्टर पढ़ते हैं ना, बाकी मोस्टली इंडिपेंडेंट है। करंट इलेक्ट्रिसिटी इजी भी है और स्कोरिंग भी है, तो इसको भी मैं इंडिपेंडेंट में डालूंगा, मोस्टली इंडिपेंडेंट है, ठीक है। इसके अलावा देखो मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म, ये भी तुम्हारा इंडिपेंडेंट है ना। मतलब देखो इंडिपेंडेंट मतलब मैं मान के चल रहा हूँ एनएलएम और वर्क पावर एनर्जी तो आना चाहिए ना, basic maths NLM work power energy, मैं ये तो मान के ही चल रहा हूँ भाई, ये आता है तुम्हें ना, इतना तो आना चाहिए, क्योंकि एनर्जी और तो एनर्जी वगैरह हर जगह यूज होती है। तो इसको भी अपन मोस्टली इंडिपेंडेंट में डाल सकते हैं। मैग्नेटिज्म आसान है, मजेदार है, इमेजिनेशन वाला चैप्टर है। अगर आपको क्रॉस प्रोडक्ट वगैरह आता है, राइट हैंड रूल आता है, तो बहुत अच्छे से होता है, बहुत मजा आता है इस चैप्टर में ना, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, है ना। एससी वर्मा में ये चार पार्ट में डिवाइडेड है ना ये चैप्टर, एनसीईआरटी में दो पार्ट में डिवाइडेड है, ठीक है। इसके अलावा देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, ईएमआई बोलते हैं हम इसको ना, शॉर्ट में ईएमआई, बहुत ही प्यारा चैप्टर है। तो ईएमआई में आपको पूरा आना चाहिए ना, अब अब ऑल टॉपिक्स अच्छे से समझना है तो आपको पूरे के पूरे टॉपिक्स आने चाहिए यहाँ के, है ना, क्योंकि इसमें सब यूज होता है ना। इसमें ईएमआई में तुम्हारी सारी चीज़ यूज हो जाती है, तो तुम्हें इलेक्ट्रिक फील्ड के कॉन्सेप्ट भी आने चाहिए, मैग्नेटिज्म के भी आने चाहिए, करंट इलेक्ट्रिसिटी के भी आने चाहिए, क्वेश्चन सब पे मिक्स होकर बनते हैं। अच्छा टॉपिक है ईएमआई। अल्टरनेटिंग करंट है ना, इसको हम एसी बोलते हैं, ठीक है। तो देखो ये टॉपिक पढ़ने के लिए है ना हाईली रिकमेंडेड है कि इलेवेंथ का आपको एसएचएम आना चाहिए, क्योंकि एसएचएम में जो हम इक्वेशन पढ़ते हैं है ना, साइन ओमेगा टी, वो बहुत काम आती है इसको समझने के लिए, है ना। कई लोग बिना उसके भी पढ़ते हैं, फिर तुम रट रहे होगे, तुम समझ नहीं पाओगे कभी फेज वगैरह के मतलब, है ना। तो अगर तुम इलेवेंथ का एसएचएम कर लोगे तो ये बहुत अच्छे तरीके से तुम्हें ये वाला टॉपिक समझ में आएगा। और इसके लिए भाई पुराने टॉपिक भी आने चाहिए ना। एसी अपन इसलिए ऑर्डर में पढ़ते हैं, अबव ऑल एसएचएम इलेवेंथ का आना चाहिए और अबव ऑल टॉपिक्स, है ना, ये आएगा तो आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा। ईएम वेव्स है ना, छोटा सा टॉपिक है, दो क्लास का होता है, पूरी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स लाइट को विजुअलाइज करवाता है, बहुत ही प्यारा टॉपिक है ईएम वेव्स, है ना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। तो देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स आने के लिए है ना, ईएम वेव्स अपना तो इसके लिए हाईली रिकमेंडेड है कि भाई इलेवेंथ का एसएचएम आना चाहिए, वेव्स एंड साउंड, है ना। तो ये थोड़ा सा है ना टॉपिक छोटा है, पर इसको अगर अच्छे से समझना है ना, तुम लाइट को विजुअलाइज कर लेना चाहते हो ना, एकदम तुम्हारे दिमाग में क्लियर हो जाए, तो S H M wave sound है ना, इलेवेंथ के ये सारे टॉपिक आने चाहिए ना। S H M waves and sound before है ना, E M waves, A C and wave optics, है ना, बता रहा हूँ, है ना। तो ई एम वेव से पहले तुम्हारा ये आना चाहिए वेव्स एंड साउंड, और ऊपर के सारे टॉपिक, है ना, क्योंकि अगेन ई एम वेव से वाला जो चैप्टर है इसमें ये सारे कॉन्सेप्ट यूज होंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड के, अबव ऑल टॉपिक्स, है ना। तो ये कुछ ऐसे टॉपिक है जो बहुत ज्यादा डिपेंडेंट है, इनको आप तभी पढ़ो जब आपके पूरे सारे तैयार हो चुके हैं। इसलिए मैं ये ये वीडियो बना रहा हूँ, इसके बाद तुम्हें आइडिया रहेगा, अगर तुम कभी भी कोई भी चैप्टर उठाना चाहते हो तो तुम्हें पता होगा कि उससे पहले तुम्हें क्या पढ़ना है, है ना। अबव ऑल टॉपिक्स ऊपर के सारे आने चाहिए ना, ठीक है। उसके बाद देखो अपना ये जो रे ऑप्टिक्स है ये तो अपना इंडिपेंडेंट है ना, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, पर जो वेव ऑप्टिक्स है वो इंडिपेंडेंट नहीं है, है ना। उसमें हम यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट पढ़ते हैं, डायफ्रैक्शन पढ़ते हैं, पोलराइजेशन पढ़ते हैं, तो इसके लिए अगेन ये सारे टॉपिक आने चाहिए तुम्हें, S H M wave sound wave optics के लिए, है ना। तो इसलिए वेव ऑप्टिक्स अपन बाद में करते हैं, है ना। S H M waves eleventh के टॉपिक है ये सारे, है ना, साउंड, ठीक है, वेव्स एंड साउंड, क्योंकि अगर तुम्हें ये सब समझ में आ गए अच्छे से ना, साउंड में जो हम इंटरफेरेंस वगैरह के कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं वो सब यहाँ पे काम आते हैं। ये टॉपिक फिर बहुत स्मूथली होता है, तुम्हें फेस डिफरेंस और इन सब के मतलब पता होते हैं एक्चुअल में, ठीक है। ये वाले टॉपिक्स तो फिर तुम्हारे इंडिपेंडेंट है। तो देखो ये तुम्हारी कंप्लीट ट्वेल्थ की फिजिक्स का ओवरव्यू है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो ताकि तुम्हें इसको तुम अपने साथ रख सको। अब तुम इसको जब भी देखोगे तुम्हें याद आ जाएगा कि तुम्हें किस चैप्टर से पहले क्या पढ़ना है, और अगर तुम्हारा कुछ बैकलॉग है तो तुम खुद से डिसाइड कर पाओगे कि मुझे ये चैप्टर उठाना चाहिए या ये उठाना चाहिए या इससे पहले मुझे क्या पढ़ना चाहिए ना, ठीक है। अगली चीज यहां पर भी मैंने वो सारी बातें लिख दी है, तुम इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। भाई ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको शेयर कर देना, तुम्हें लगता है तुम्हारे किसी दोस्त को इसकी जरूरत होगी, कोई दोस्त है जो परेशान हो तो कर देना। बाकी ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसको फॉलो कर लेना। NEET वाले बच्चे NEET का करें, JEE वाले बच्चे JEE का, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। मेरी जो भी लाइव क्लासेस होती हैं, फ्री लाइव क्लासेस होती हैं, आस्क मी एनीथिंग सेशन होते हैं, जो भी सीरीज वगैरह चलती है, सबके अपडेट तुम्हें यहीं मिलेंगे ना, ठीक है भाई। Bye bye guys, see you.